हेलो एवरीवन, मैं विक्रांत आप सभी का competition Community में स्वागत करता हूं। हम पाश्चात्य दार्शनिकों के बारे में एवं उनके सिद्धांतों के बारे में अब तक पढ़ रहे थे, उनका अध्ययन कर रहे थे, उनसे संबंधित प्रश्नों को, सिद्धांतों को जान रहे थे। उसमें हमने देखा कि जो बौद्धिकवादी जो हैं उन्होंने अपने क्या-क्या सिद्धांत दिए, उनका क्या तर्क रहा, इन सब के बारे में हमने अध्ययन कर लिया। अब हम देखते हैं कि अनुभववादी जो हैं दार्शनिक पाश्चात्य दर्शन में, उनका क्या रोल रहा, दर्शन को वो किस हद तक ले गए और उन्होंने क्या-क्या सिद्धांत दिए। अब सबसे पहले तो ये कि अनुभववादी होते कौन हैं। अनुभववादी वे दार्शनिक होते हैं जो कि सारे दर्शन का, सारे ज्ञान का एक ही कारण मानते हैं, अनुभव। अर्थात आपको यथार्थ ज्ञान की प्राप्ति जो है वो अनुभव के आधार पर हो सकती है, अनुभवजन्य हो सकती है। और जो आपके प्रत्यय, प्रत्यय के बारे में हमने काफ़ी चर्चा कर ली थी, तो एक जनसाधारण की भाषा में यदि हम प्रत्यय को जानना चाहें तो प्रत्यय और कुछ नहीं है, आप किसी भी वस्तु को, चाहे वो निर्जीव हो चाहे सजीव हो या कुछ भी हो, उसे आप देखते हैं तो आपकी आत्मा में उसके गुण के अनुसार एक प्रतिरूप बन जाता है, वही आपका प्रत्यय है। जैसे कि आप एक गुलाब को देखते हैं, गुलाब सपोज आपका रेड कलर का है, तो लाल कलर का गुलाब है, उसकी खुशबू है, उसका आकार है, उसके रंग रूप इत्यादि जितने भी गुण हैं उनका जो है आपकी आत्मा पे प्रत्ययीकरण हो जाता है। उनकी एक जो है प्रतिलिपि जो है आपकी आत्मा में बन जाती है और वही आगे चल के आपके प्रत्यय कहलाती है। आपको गुलाब जैसे ही बोला जाएगा तो आपको उस प्रतिरूप का आभास होगा। आपने कहीं उसके सदृश कुछ भी देखा या किसी भी कलर का देखा, सपोज आप केवल रेड कलर के रोज़ के बारे में जानते हैं, आपने ब्लैक देखा, पिंक देखा या ब्लू देखा रोज़, तो आपको ये तो चीज़ पता चल जाएगी कि वह गुलाब है, भले उसके जो है विशेषीकरण में भिन्नता हो। जैसे कि वह ब्लैक कलर का हो गया तो उसका वह विशेष गुण हो गया, रेड कलर का हुआ तो वह उसका विशेष गुण हो गया, ब्लू का हुआ तो वह उसका विशेष गुण हो गया। तो लेकिन एक जन सामान्य के लिए जो है अवधारणा बन जाएगी कि हाँ, इस प्रकार का जो फूल है उसको हम गुलाब कहते हैं। तो आप वही जो है प्रत्ययीकरण है, वही आपका प्रत्यय है। तो आशा करता हूँ प्रत्यय क्या है आप समझ गए होंगे। तो अनुभववादियों का ये मानना था कि प्रत्यय का जो ज्ञान है वह केवल अनुभव के आधार पर हो सकता है और यह केवल और केवल अनुभवजन्य है। यह स्वयं से पहले से ही जन्मजात तरीके से ये प्रत्यय नहीं रहते हैं। जैसे बुद्धिवादी मानते थे कि हमारे जो मस्तिष्क में जो है, मन में है, आत्मा में जो है, पहले से ही जो है जन्मजात प्रत्यय होते हैं, जो जैसे हम देखते हैं तो उनका आभास हमें हो जाता है। तो लेकिन अनुभववादी कहते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं होता। वह बुद्धिवादियों की धारणाओं को बिल्कुल नकार देते हैं और कहते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, केवल और केवल अनुभव से ही हमें प्रत्यय की जो है जानकारी प्राप्त होती है, उसका ज्ञान प्राप्त होता है। तो इस प्रकार जो है अनुभववादियों ने अपना मत रखा। तो उसमें सर्वप्रमुख तो जो थे वो जॉन लॉक थे, जिन्होंने जो क्या है पहले बुद्धिवादियों को नकारा। सबसे पहला जो नाम आता है इन्हीं का आता है जॉन लॉक का, कि उन्होंने बुद्धिवादियों की जो ये जो धारणा चली आ रही थी कि सब कुछ पहले से बुद्धि में है, तो उसको सीधे सीधे इन्होंने उसका खंडन कर दिया कि ऐसा कुछ भी नहीं होता, हम अनुभव से ही प्राप्त करते हैं सारा ज्ञान। तो वो कहते हैं इसके लिए एग्जाम्पल देख के, एक छोटा सा शिशु होता है या एक विक्षिप्त मानव होता है, उसकी सारी प्रतिक्रियाएं, सारी क्रियाएं जो हैं अर्थहीन होती है, वह पता नहीं क्या करता है। यदि उसके मस्तिष्क में पहले से ही सारे जो हैं प्रत्यय हैं, ज्ञान हैं, तो वह सारी जो हैं क्रियाएं शुरू से चालू कर देगा, उसे सिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उसको अपने जीवन में अनुभव प्राप्त करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यदि आपके मस्तिष्क में सारी चीज़ें पहले से ही है तो आपको किसी अनुभव की क्यों ज़रूरत पड़ेगी, चाहे वह आपका स्वयं का अनुभव हो या दूसरे का अनुभव हो, किसी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो वही अनुभववादियों का कहना था और जॉन लॉक ने इस बात को सबसे स्पष्ट तरीके से और सबसे पहले रखा। तो अनुभववादियों में मुख्यतः तीन लोगों के नाम आते हैं, तीन दार्शनिक जो हैं। इंग्लैंड के आपके जॉन लॉक हैं, फिर आयरलैंड के बर्कले हैं और स्कॉटलैंड के ह्यूम हैं। इन तीनों का नाम जो है सर्वोपरि रखा जाता है अनुभववादियों में। तो जॉन लॉक ने पहले ही बता दिया कि सारी चीज़ें जो हैं आपके जड़ हो चाहे चेतन हो, सब कुछ का हम अनुभव प्राप्त करते हैं, उसके बाद ही जो है उन प्रत्ययों से हमें ज्ञान प्राप्त होता है। फिर उसके बाद जो है बर्कले ने उसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया और कहा कि जो सारे जड़ तत्व हैं और चेतन तत्व हैं, उसके अलावा जो है ईश्वर की भी सत्ता है, ईश्वर का उसने समावेश किया इसमें, और ये जो अनुभववाद को है वह आध्यात्मवाद की ओर ले गया कि भौतिकवाद का उन्होंने खंडन किया और निरीश्वरवादी या अनीश्वरवादी जो धारणा है उसको भी खंडन किया, उन दोनों का निराकरण करके जो है प्रत्ययवाद की और आगे की ओर ले गया। लेकिन इन्होंने उसमें जो अनुभववाद में जो है ईश्वर को शामिल कर लिया। ये अनुभववाद को जो है सीधे कहाँ ईश्वर की ओर ले जाना चाह रहे थे। फिर उसके बाद जो है ह्यूम ने इसमें क्या किया कि आगे चल के संशय ला दिया, शक ला दिया। उन्होंने तो सबकी जो सत्ता है, चाहे वो द्रव्य हो, ईश्वर हो, आत्मा हो, सब पे संशय करना चालू किया कि क्या जिसका मैं अनुभव नहीं कर पा रहा हूं तो उसकी सत्ता कैसे होगी।
उन्होंने तो सारी सत्ताओं पे ही संशय ला दिया। इस प्रकार से इन ये तीनों जो दार्शनिक हैं अनुभववादी होते हुए भी इनकी विचारधाराओं में थोड़ी-थोड़ी भिन्नता है। आइए अब हम देखते हैं सबसे पहले कि जॉन लॉक जो थे वह कौन थे, उनका क्या सिद्धांत रहा और उन, उनका क्या योगदान रहा दर्शन में। उससे पहले हम थोड़ा सा अनुभववाद को जान लेते हैं। अनुभववाद वह ज्ञान मीमांसी सिद्धांत है जिसके अनुसार यथार्थ ज्ञान की प्राप्ति का एकमात्र साधन इंद्रियानुभूति है। मानव के ज्ञान कोश में जो कुछ भी है वह अनुभवजन्य है, अतः सभी ज्ञान अर्जित और सीखे हुए हैं, कोई भी ज्ञान जन्मजात नहीं होता है। इस प्रकार यह बुद्धिवाद का विरोधी सिद्धांत है। यदि क्वेश्चन पूछ लेता है कि जो अनुभववाद है बुद्धिवाद का विरोधी सिद्धांत क्यों है, हालांकि इसमें हमने काफ़ी चर्चा कर ली है, तो आप जो ये पैरा है उसको एज इट इज़ नोट कर सकते हैं। और इसके बारे में चाहे वो इंद्रियों से प्राप्त ज्ञान हो कि आप सारा अनुभव जो है किससे करेंगे, इंद्रियों से ही करेंगे। आपकी जितनी ज्ञानेंद्रियां हैं उनसे आप देखेंगे, सुनेंगे, सूंघेंगे, स्पर्श करेंगे, स्वाद लेंगे और उसके बाद जो है आपको प्रत्ययों का ज्ञान प्राप्त होगा। ये सारी चीज़ें इसमें कही गई है। आधुनिक युग में अनुभववाद को एक ज्ञान मीमांसी सिद्धांत के रूप में विकसित करने का श्रेय लॉक को जाता है। इंग्लैंड के लॉक, आयरलैंड के बर्कले और स्कॉटलैंड के ह्यूम अनुभववाद के प्रबल समर्थक थे। इन्हें मनोवैज्ञानिक अनुभववादी कहा जाता है क्योंकि इन्होंने सारी चीज़ें जो हैं, इनका ज्ञान मीमांसी सिद्धांत, आपका हमने बौद्धिकतावाद जो देखा वह भी ज्ञान मीमांसी सिद्धांत था, आपका अनुभववाद जो है वह भी ज्ञान मीमांसी सिद्धांत था। जॉन लॉक का ये कहना था कि आपको तत्व मीमांसा जानने के पहले ज्ञान मीमांसा जानना अति आवश्यक है, और वह ज्ञान मीमांसा का जो वो बिल्कुल एलेबोरेट करते हैं, बताते हैं कि क्या है कैसा है, तो उसमें जो है उन्होंने अनुभववाद को शामिल किया और बताया कि सारा ज्ञान का अर्जन जो है, सारी चीज़ें जो है वह केवल आप अनुभव से ही प्राप्त कर सकते हैं। सारे प्रत्ययों का ज्ञान केवल और केवल अनुभव दे सकता है, आपकी बुद्धि नहीं कि जो जन्मजात हो। तो इस प्रकार से उन्होंने बुद्धिवाद का खंडन किया। तो अब देखते हैं जॉन लॉक कौन थे। जॉन लॉक तो जैसे कि हमने चर्चा की कि इंग्लैंड के जो हैं प्रसिद्ध दार्शनिक थे, आधुनिक युग में अनुभववाद के जनक थे। इनसे पहले भी अनुभववाद को जन्म दिया जा चुका था, लेकिन क्या है, जितने भी इनके पहले के दार्शनिक हुए उन्होंने इस तरीके से और इतने स्पष्ट तरीके से अनुभववाद को नहीं बताया था। तो उस अनुभववाद को जो है जॉन लॉक ने सबसे पहले और इतने स्पष्ट तरीके से बुद्धिवाद से अलग बताया। ज्ञान मीमांसा को अधिक महत्व दिया, जैसा कि हमने चर्चा कर ली। जन्म के समय मस्तिष्क को खाली पट्टी के समान या कोरे कागज के समान समझा है।
खाली पट्टी, जैसे कि आपके पास एक कोरा कागज है, उसमें आप कुछ भी लिख सकते हैं। इन्होंने कहा मस्तिष्क जो है वह खाली पट्टी है, कोरा कागज है, जिस पे आप अपने अनुभव के अनुसार प्रत्ययों का ज्ञान लिखते हैं और उन प्रत्ययों का समावेश करते हैं। ऐसी इनकी धारणा थी। इनकी पुस्तक थी जो बुक इन्होंने लिखी, ऐसे कॉन्सर्निंग ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग। तो इसमें इन्होंने काफ़ी सारे अनुभववाद की चर्चा की है, सारी चीज़ों को बताया है। अब हम देखते हैं कि जॉन लॉक के सिद्धांत क्या हैं। तो जॉन लॉक ने जो अपना ज्ञान मीमांसी सिद्धांत दिया वो अनुभववाद पे आधारित था। तो उस पे हमको एक पता तो चल गया है क्या होता है अनुभववाद। उन्होंने अपने जो है ज्ञान मीमांसा को कितने पक्षों में दिया उसके बारे में जानकारी हासिल करते हैं। जॉन लॉक जो है प्रथम आधुनिक दार्शनिक जिन्होंने अपने दर्शन का प्रारंभ ज्ञान मीमांसा से किया। जॉन के अनुसार ज्ञान मीमांसा के दो पक्ष हैं। इन्होंने ज्ञान मीमांसा के दो पक्ष क्यों बताए? सबसे पहले इन्होंने क्या किया है, खंडन किया है। किसका खंडन किया है? जो सहजता से और जन्मजात प्रत्यय होते हैं। हमने सहज प्रत्ययों के बारे में बात की कि जो भाई आपको बिल्कुल सहज रूप से एकदम आसानी से मिलते हैं, तो ऐसा कहना होता है बुद्धिवादियों का कि यह जन्मजात होते हैं और आपके शुरू से ही आपके मस्तिष्क में होते हैं। तो इस चीज़ का उन्होंने खंडन किया और इसके लिए वो एग्जाम्पल दिया बच्चे का या विक्षिप्त मानव का, कि जो बच्चा या विक्षिप्त मानव की जो क्रियाएं हैं, यदि ये हमारे अंदर जन्मजात प्रत्यय हैं तो उनके अंदर भी होनी चाहिए और उनको सारा ज्ञान होना चाहिए, उन्हें इस प्रकार की क्रिया प्रतिक्रिया नहीं करनी चाहिए यदि प्रत्यय सभी में जन्मजात हैं और शुरू से हैं तो। तो इस प्रकार उन्होंने बुद्धिवाद का खंडन किया, जन्मजात प्रत्ययों का खंडन किया। उसके बाद आता है इनका मंडा मंडात्मक पक्ष। मंडात्मक पक्ष कैसे? कि मंडन करना अर्थात अपनी चीज़ों को अच्छा बताना और अपनी चीज़ों के लिए तर्क प्रस्तुत करना कि वह सही है। तो इनके मंडात्मक पक्ष में क्या आएगा कि अनुभववाद को लेकर इन्होंने बताया कि ज्ञान कैसे प्राप्त किया जाएगा, उसका स्वरूप क्या है, प्रकार क्या है, उसके परिमाण क्या हैं, उसकी सीमा क्या है, इन सारी चीज़ों के बारे में उन्होंने बताया। तो वह सारे होंगे क्या, इनके मंडात्मक पक्ष होंगे। तो पांच महत्वपूर्ण पक्ष हैं। जैसे पहला है ज्ञान का मूल स्रोत क्या है, कि ज्ञान हमें कहाँ से प्राप्त होता है। उस दूसरा है ज्ञान का स्वरूप क्या है, तीसरा है ज्ञान के प्रकार क्या हैं, फिर ज्ञान की प्रामाणिकता का आधार क्या है, उसे क्यों प्रमाणिक माना जाए, और ज्ञान की सीमा क्या है। इन सब के बारे में इन्होंने चर्चा की। तो यही जो है उनका ज्ञान मीमांसी सिद्धांत है कि ज्ञान मीमांसी सिद्धांत के बारे में आपको जब पूछा जाए, यदि पंद्रह नंबरों में या आठ नंबरों में पूछा जाए तो आप उसके खंडात्मक पक्ष और मंडात्मक पक्ष दोनों को लेंगे। सबसे पहले आपको यदि अनुभववादियों से रिलेटेड किसी भी दार्शनिक के बारे में पूछा जाए तो सबसे पहले आप लिखेंगे इनका जो ज्ञान मीमांसित सिद्धांत है अनुभव आधारित है, इन्होंने अनुभव को ही सर्वोपरि माना और प्रत्ययों का ज्ञान प्राप्ति का एकमात्र साधन अनुभव माना। उसके बाद ही आप किसी आंसर को लिखना चालू करेंगे। अब इसके बाद देखते हैं इनके जो है खंडात्मक पक्ष में इन्होंने क्या-क्या तर्क दिए। कि जैसे सपोज आपको क्वेश्चन आता है कि जॉन लॉक के जो है ज्ञान मीमांसी तथ्य में जो हम पढ़ते हैं सिद्धांत में, तो उनका खंडात्मक पक्ष क्या है और उसके लिए उन्होंने तर्क क्या दिए। खंडात्मक पक्ष में बताइएगा कि इन्होंने जन्मजात प्रत्ययों और सहज प्रत्ययों का खंडन किया है, उसके लिए ये निम्न तर्क दिए हैं। पहला तर्क क्या है, यदि जन्मजात प्रत्यय सार्वभौम हैं, यदि वो सारे सार्वभौमिक हैं तो प्रत्येक मनुष्य में विद्यमान होने चाहिए, किंतु जन्मजात प्रत्ययों का ज्ञान सभी को नहीं होता, जैसे बच्चों को एवं विक्षिप्त मानवों को। इसके बारे में हमने चर्चा कर ली है। फिर उसके बाद यदि प्रत्यय जन्मजात हैं तो ज्ञान प्राप्त करने की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए। सही बात है कि यदि आपके पास शुरू से ही सारे ज्ञान आपके अंदर मौजूद हैं तो आपको पढ़ने की, ज्ञान अर्जन करने की, आपको चीज़ों को देख के अनुभव करने की आवश्यकता क्यों होगी? आप तो सारे निर्णय और सारी जानकारी तो आपके जन्म से ही दिमाग में है, ऐसा उनका कहना था। लॉक के अनुसार धार्मिक एवं नैतिक प्रत्यय भी सार्वभौमिक नहीं है, ये समय एवं स्थान के अनुसार बदलते रहते हैं। धार्मिक एवं नैतिक प्रत्यय तो भाई आपके जैसे रिलीजन आपका चेंज हुआ, धर्म चेंज हुआ, आपके जो है धार्मिक प्रत्यय चेंज हो जाते हैं, आपके रीति रिवाज चेंज हो जाते हैं, आपका देश काल स्थान चेंज हुआ, आपके नैतिक प्रत्यय जैसे कि हमने नमस्ते करने वाली बात, हाथ मिलाने वाली बात, अभिवादन की जितनी भी बातें देखी थी वह नैतिक प्रत्यय के अंतर्गत आते हैं, तो वो सारी चीज़ें समय और स्थान के अनुसार बदल जाते हैं। फिर लॉ के अनुसार तार्किक सत्य भी जन्मजात नहीं होता, इन्हें भी अनुभव से सीखा जाता है। यह सिद्धांत चिंतन के फलस्वरूप प्राप्त होते हैं। जितने भी तार्किक सत्य हैं, चाहे वह किसी भी सिद्धांत को लेकर हो, नियम को लेकर हो, चाहे आपके ब्रह्मांड को लेकर हो या किसी व्यक्ति को लेकर हो, तो तर्क करने के लिए सबसे पहला गुण मानव मस्तिष्क में चाहिए चिंतन। यदि ये तार्किक जितने भी आपके प्रत्यय हैं, सत्य हैं, यदि जन्मजात आपके मस्तिष्क में हैं तो आपको चिंतन करने की क्यों आवश्यकता है? तो वह भी जो है आपके अनुभव से ही प्राप्त किए जाते हैं, ना कि आपके जन्मजात होते हैं। पांचवा पॉइंट देखते हैं, लॉक के अनुसार कुछ प्रत्यय सार्वभौमिक हैं किंतु उन्हें जन्मजात नहीं माना जा सकता। अब जैसे सूर्य को हम चंद्रमा नहीं बोल सकते, चंद्रमा को हम सूर्य नहीं बोल सकते, और दोनों की गति जो है, आप दिन को रात नहीं बोल सकते, रात को दिन नहीं बोल सकते, यह सारे सार्वभौमिक हैं किंतु इन्हें जन्मजात प्रत्यय नहीं कहा जा सकता। यह भी चीज़ें उन्होंने क्लियर की।
लॉक जो है जन्मजात प्रत्ययों का खंडन करके यह कहते हैं कि समस्त ज्ञान अनुभव के द्वारा ही प्राप्त किया जा सकता है। अनुभव के पूर्व मस्तिष्क खाली घड़े, खाली स्लेट के समान होता है, जिसमें अनुभव के द्वारा ही ज्ञान अंकित किया जाता है। इसके बारे में भी हमने चर्चा कर ली कि जब एक मनुष्य पैदा होता है तो उसका मस्तिष्क बिल्कुल खाली होता है। वह बचपन से चीज़ें अनुभव के द्वारा धीरे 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 सीखता जाता है। जॉन लॉक का कहना था, जैसे एक बच्चे ने जन्म लिया, जन्म लेने के समय उसे कुछ भी नहीं आता, इवन उसे अपनी भाषा भी नहीं आती। भाषा का ज्ञान भी वह अपने पेरेंट्स से धीरे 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 अनुभव से सीखता है। पहले कुछ शब्दों का उच्चारण करता है, फिर धीरे धीरे बड़े शब्दों का, फिर उसके बाद वाक्यों का उच्चारण, फिर उसके बाद जैसे बड़ा होता जाएगा उसमें चिंतन की जो है प्रवृत्ति आती जाएगी और वह अनुभव करता जाएगा और ज्ञान अर्जन करता जाएगा। ऐसा जॉन लॉक का कहना था। तो इस प्रकार हमने देखा कि उन्होंने जो है जन्मजात प्रत्ययों का खंडन कैसे किया। तो यदि इसके, इससे रिलेटेड आपके पास क्वेश्चन आते हैं तो उसको आप जो है इन पॉइंटों में लिख सकते हैं। उसके बाद हम इसका मंडात्मक पक्ष देखते हैं। मंडात्मक पक्ष में इन्होंने बताया कि अनुभव के द्वारा जो है ज्ञान प्राप्त किया जाता है तो वह ज्ञान का स्वरूप क्या होता है, कैसे प्राप्त किया जाता है, उसके प्रकार क्या हैं। तो सबसे पहले देखते हैं ज्ञान का मूल स्रोत क्या होता है। यथार्थ ज्ञान प्राप्ति का एकमात्र स्रोत अनुभव है। स्रोत ऑब्वियस सी बात है, जब ये मान रहे हैं तो अनुभव को ही मानेंगे, यह बुद्धि को नहीं मानेंगे। अनुभव से ज्ञान प्राप्ति दो रूपों में होती है, एक संवेदन, दूसरा है स्वसंवेदन। संवेदन पहले होता है, फिर बाद में स्वसंवेदन आता है। ये दोनों ही हमारे समस्त ज्ञान का निर्माण करते हैं। तो ज्ञान का मूल स्रोत इन्होंने अनुभव तो बताया, अनुभव के बाद ये बताया कि हमारे पास वह अनुभव कैसे आता है। या तो वह संवेदन के द्वारा आएगा या सेकेंडली स्वसंवेदन से आएगा। संवेदन में क्या होता है, जो सरल प्रत्यय होते हैं, सरल प्रत्यय, जटिल प्रत्यय, दो प्रकार के प्रत्यय होते हैं। सरल प्रत्यय क्या होते हैं कि आप जो चीज़ों को अपने ज्ञानेंद्रियों से डायरेक्टली समझ जाते हैं, जान जाते हैं, जैसे किसी रंग, रूप, स्वाद, गंध को जानना जो है, यह सारे आपके सरल प्रत्यय हैं। और उनका मस्तिष्क में, मस्तिष्क में आप उनका चिंतन करके जटिल प्रत्यय का निर्माण करते हैं, वह क्या कहलाता है, स्वसंवेदन। तो संवेदन में क्या लिखना है आपको, संवेदन जो है इंद्रियों से प्राप्त बाह्य ज्ञान होता है। जगत की वस्तुओं के प्रत्यय जो है मन में प्राप्त होते हैं। आपने कोई भी वस्तु देखी, आपने कुर्सी देखा, टेबल देखा, चेयर देखा, जो भी चीज़ें देखी, उन वस्तुओं का गुण जो है, उन वस्तुओं में विद्यमान जो विशेषता है, वह आपके मन में जो है उस वस्तु के प्रति जो है प्रत्यय बनाती है कि इस इस गुण, इस इस विशेषता वाली वस्तु को हम एक संज्ञा देते हैं, नाम देते हैं। जैसे एक टेबल है, टेबल में चार पाए होंगे और ऊपर में बिल्कुल सपाट जो होगा या इंक्लाइंड जो होगा आपका सरफेस होगा और उसमें आप लिख सकते हैं या कुछ भी कर सकते हैं। इस प्रकार के प्रत्यय जो है मन में बन जाते हैं। उस प्रकार की वस्तु को देखते हैं तो आप कहते हैं कि यह तो मेज है।
या फिर आपको यदि ऐसा कहा जाता है कि एक ऐसी वस्तु जिससे कोरे कागज पर लिखा जाता है, तो आप क्या बोलेंगे? या तो पेन है या तो पेंसिल है। इस प्रकार की चीज़ों का प्रत्यय आपके मन में अनुभव के द्वारा प्राप्त होता है, वही आपका संवेदन है। तो यह ज्ञान का प्राथमिक स्रोत है। प्राथमिक स्रोत क्यों कहा गया? क्योंकि जैसे आप अपनी ज्ञानेंद्रियों से देखते हैं तो उसको आप जान जाते हैं। फिर उसके बाद अब ये सारी चीज़ें आपने ज्ञानेंद्रियों से देखी, आपका संवेदन कहाँ पहुंचेगा? मस्तिष्क में। फिर उसको लेके आप चिंतन करेंगे, चाहे वह कोई घटना हो चाहे वस्तु हो। तो चिंतन करने के बाद जो है आपके मन में कुछ कुछ भाव उत्पन्न होंगे, जैसे भय, दुख, क्रोध। फिर आप किसी चीज़ को सत्य मानेंगे, असत्य मानेंगे। यह सारी क्रियाएं जो करेंगे तो आपको जो ज्ञान प्राप्त होगा वह स्वसंवेदन के द्वारा होगा। तो मन की आंतरिक क्रियाओं का प्रत्यक्षीकरण, जैसे ही आपने संवेदन के थ्रू चीज़ें देखी, जानी, घटनाओं को देखा, पहचाना, उसके बाद जो है आप चिंतन करेंगे कि कि क्या यह सत्य है या नहीं है, उसके अंदर और क्या तथ्य हैं। तो उसके बाद जो है आंतरिक क्रियाओं का प्रत्यक्षीकरण होगा, अर्थात यह सारी क्रियाएं होंगी। आंतरिक क्रियाओं या संवेगों से भय, दुख, क्रोध आदि का भाव उत्पन्न होगा। तो आशा करता हूं आपको संवेदन और स्वसंवेदन क्या है। तो ज्ञान के मूल स्रोत में आप क्या लिखेंगे? अनुभव। और अनुभव प्राप्ति के जो है दो रूप होंगे, संवेदन और ससंवेदन। इन दोनों को आप समझ चुके होंगे। अब हम अगला पॉइंट देखते हैं, ज्ञान का स्वरूप कैसा होगा। तो ज्ञान का स्वरूप जो है लॉक के अनुसार ज्ञान प्रत्ययों से निर्मित होता है। संवेदन एवं स्वसंवेदन से प्राप्त ज्ञान प्रत्यय के रूप में होता है और प्रत्यय के अलावा किसी अन्य से ज्ञान प्राप्त नहीं होता। लेकिन प्रत्यय स्वयं ज्ञान नहीं होते। ज्ञान तो प्रत्ययों के संगति या असंगति के संबंध के प्रत्यक्ष को कहते हैं। इस प्रकार प्रत्यक्ष ज्ञान नहीं बल्कि ज्ञान के निर्मायक है। यह तो आपके लिखने की बात हो गई। अब इसका अर्थ समझते हैं हम कि ज्ञान का स्वरूप कैसा होगा। आपने देखा कि सारा ज्ञान जो है प्रत्ययों से निर्मित होता है और हम प्रत्ययों को देख सकते हैं, प्रत्ययों को जान सकते हैं, लेकिन प्रत्यय जो है अपने आप में ज्ञान नहीं होता है। जब प्रत्यय हमारे मस्तिष्क में पहुंचता है, उस पर क्रियाएं होती है, तो उसके पश्चात हमें ज्ञान प्राप्त होता है। कैसे ज्ञान प्राप्त होता है? यदि वह प्रत्यय किसी घटना या किसी वस्तु के अनुकूल है तो वह अनुकूल अनुकूल है तो वह वस्तु होगी या घटना होगी, या वह उसके प्रतिकूल है तो वह घटना नहीं होगी, वह असत्य होगा। इस प्रकार का ज्ञान प्राप्त करना। जैसे हम हमने अनुभव से क्या प्राप्त कर लिया कि मेज के बारे में हमें गुण पता है, लेकिन हमने कोई वस्तु देखी जो चेयर जैसी दिखती है, उसको मेज है ऐसा हम समझ रहे थे, लेकिन जब हमारे जो अनुभव से प्राप्त प्रत्ययों से हम जानते हैं कि नहीं यार, मेज की क्वालिटी, मेज का प्रत्यय अलग है, उस कुर्सी का प्रत्यय अलग है, तो अब हम समझ जाते हैं कि उस कुर्सी को जो है मेज समझना हमारी भूल थी, असत्यता थी, और यदि वह उसी के गुण रखती है तो उसे मेज समझेंगे। आशा करता हूँ आपके जो है प्रत्ययों की संगति और असंगति के बारे में आपने समझ लिया होगा। तो अब हम देखते हैं कि प्रत्यय के प्रकार कितने होते हैं। जैसा कि हमने चर्चा की थी कि सरल प्रत्यय और जटिल प्रत्यय, तो सरल प्रत्यय क्या होते हैं? आप जो इंद्रियजन्य जो जितने भी आप ज्ञान प्राप्त करते हैं, प्रत्यय प्राप्त करते हैं, वह आपके क्या होंगे? सरल प्रत्यय होंगे। और इसमें संवेदन और स्वसंवेदन दोनों के प्रत्यय आते हैं। जैसे संवेदन से जैसे आप आंखों से देखते हैं, प्रत्यक्षीकरण करते हैं, फिर आप कान से सुनते हैं, फिर आप जिह्वा से स्वाद लेते हैं, ये आपके संवेदन के थ्रू आपके सरल प्रत्यय आ गए। अब स्वसंवेदन से, स्वसंवेदन से जैसे सुख है, दुख है, इस टाइप की जो चीज़ें हैं वह आपके सरल प्रत्यय में आ जाती है। अब ये सारी चीज़ें सरल प्रत्यय की हुई, संवेदन के भी कुछ अंग होंगे और स्वसंवेदन के भी। अब जटिल प्रत्यय कैसे होते हैं? अब जब आप सारी चीज़ों का अनुभव करते हैं, अब इसमें जटिलता आती है। कैसे जटिलता आएगी कि आप सारी चीज़ों को एक साथ रखेंगे, एक साथ जानेंगे। जैसे कि हमने कुर्सी और मेज का उदाहरण लिया, आप सत पूरा जो चिंतन करते हैं यह सारा जो है चिंतन आधारित होता है जटिल प्रत्यय। जैसे आप आत्मा के बारे में चिंतन करेंगे, ईश्वर के बारे में चिंतन करेंगे, उनके अस्तित्व की धारणा बनाएंगे, सत्य है या असत्य है, इन सब चीज़ों के बारे में जानेंगे, तो वो सारी चीज़ें किस में आएंगी? आपके जटिल प्रत्यय में। तो आपको जो है प्रत्यय के प्रकार भी समझ आ गए होंगे। अब हम देखते हैं कि ज्ञान के कितने प्रकार होते हैं। हम लॉक के ज्ञान मीमांसी सिद्धांत को देख रहे थे, तो तीसरा पॉइंट क्या होता है? ज्ञान का प्रकार। ज्ञान के प्रकार को जो है जॉन लॉक ने तीन भागों में डिवाइड किया है। पहला तो है आपका इंद्रिय ज्ञान। इंद्रिय ज्ञान अर्थात जो आपको अपनी ज्ञानेंद्रियों से, जैसे कि हमने देखना, सुनना, सूंघना, स्वाद लेना, ये सारी जो चीज़ें हैं हमने जो देखी, वह बाह्य इंद्रियों से जो भी ज्ञान आपको प्राप्त होता है वह आपका इंद्रिय ज्ञान हो गया। इसको सबसे कम प्रमाणिक माना है किसने? जॉन लॉक ने। उसके बाद प्रतिभा या अंतःप्रज्ञात्मक ज्ञान। अंतःप्रज्ञात्मक ज्ञान अर्थात जो आपको अंतः से पहले से ही पता है, पहले से ही पता है अर्थात अनुभव से ही प्राप्त होगा, वो असंदिग्ध ज्ञान होता है, सत्यता में किसी प्रकार का संदेह नहीं होता है। इनमें जो है प्रज्ञात्मक ज्ञान में किसी प्रकार का आप संदेह नहीं कर सकते। जैसे दिन को दिन ही बोलेंगे, रात को रात ही बोलेंगे, आप दिन को रात या रात को दिन आप नहीं बोल सकते। गुलाब को गुलाब ही बोलेंगे आप।
और इसमें क्या है, निश्चयात्मक होती है, यह स्वयं सिद्ध होते हैं, इनको सिद्ध करने की आवश्यकता नहीं होती है। क्या आपको दिन को दिन सिद्ध करना पड़ेगा? तो इस प्रकार के जो शाश्वत सत्य जो हैं, जो ज्ञान है, उनको क्या कहा गया है? अंतःप्रज्ञात्मक ज्ञान कहा गया है। उसके बाद जो है तीसरा प्रकार है निदर्शनात्मक ज्ञान। इसमें क्या है, जब दो विज्ञानों को संगति या असंगति का ज्ञान जो है तीसरे विज्ञान के माध्यम से होता है तो उसे क्या कहते हैं? निदर्शनात्मक ज्ञान। कहने का मतलब यह है कि आपके पास दो अवधारणाएं पहले से ही हैं, उसके द्वारा ही तीसरी अवधारणा का ज्ञान हो, अर्थात उन प्रत्ययों को आप जान रहे हैं, उन विज्ञान को आप जान रहे हैं और तीसरे ज्ञान को आप प्राप्त करेंगे। जैसे ईश्वर की प्राप्ति आप सीधे नहीं कर सकते हैं, ऐसा जॉन लॉक का कहना था। ईश्वर के बारे में उसके ज्ञान की प्राप्ति जो है वह आप वाया वाया करेंगे कि आप जगत को जानेंगे, आत्मा को जानेंगे, बहुत सारी चीज़ों को जानेंगे, उसके बाद ही आप ईश्वर का ज्ञान कर सकते हैं, डायरेक्टली नहीं कर सकते हैं। ईश्वर के ज्ञान के लिए आपको माध्यम की आवश्यकता होगी। तो उसी की बात की गई है, उसको निदर्शनात्मक ज्ञान कहा गया है। इस प्रकार से जॉन लॉक के अनुसार हमने ज्ञान कितने प्रकार के हैं वह भी देख लिए। लॉक के अनुसार ज्ञान प्रत्ययों तक ही सीमित है, जिस पदार्थ में प्रत्यय नहीं होते हैं उसका ज्ञान प्राप्त नहीं किया जा सकता, ऐसा जॉन लॉक का कहना है। अर्थात जिसमें प्रत्यय है उसी का ज्ञान संभव है, जिसमें प्रत्यय नहीं है उसका ज्ञान संभव नहीं है। और ये जो तथ्य है वह जॉन लॉक के ज्ञान की सीमा का निर्धारण भी करता है। ये जो प्रत्यय है उसको जानना या ना जानना, उसका होना या ना होना जो है उसकी सीमा का निर्धारण करेगा। कैसे करेगा हम देखते हैं। जॉन लॉक के अनुसार अनुभव से प्रत्यय मिलता है, अतः प्रत्यय ही हमारी ज्ञान की सीमा है। हम ऐसी वस्तु का ज्ञान प्राप्त नहीं कर सकते हैं जिसमें प्रत्यय नहीं है। तो वही बात कही गई है ज्ञान की सीमा का निर्धारण कि किसी वस्तु में प्रत्यय नहीं है, उसमें कुछ भी गुण नहीं है, तो हम कैसे उसका ज्ञान प्राप्त करेंगे। जैसे कि सपोज आपको ज्ञान कैसे मिलता है, यहां पे आप खड़े हुए हैं, आपके पास सपोज यहां आपके प्रत्यय हैं। हमने जैसे कि बात की थी कि प्रत्यय क्या होते हैं, और ये आपका कोई फ्लावर है सपोज, तो ये जो फ्लावर है इसके प्रत्यय के बारे में आप जानेंगे। यदि इसमें प्रत्यय है तभी आप इसको जान पाएंगे, यदि प्रत्यय नहीं है तो उसको आप नहीं जान पाएंगे। क्योंकि व्यक्ति जो है केवल प्रत्यय का दर्शन करता है, प्रत्यय को ही जानता है, वह वास्तविक वस्तु को नहीं जान सकता, ऐसा जॉन लॉक का कहना है कि व्यक्ति जो है वास्तविक वस्तु को कभी नहीं जान पाता। ये जो दीवार है, सपोज उसने कहा कि यह लोहे की दीवार के समान ऐसी दीवार है जिसके आर पार आप नहीं देख सकते, जिसे आप नहीं जान सकते। केवल जो इस वस्तु का, जैसे एक फ्लावर है या सपोज गुलाब का फूल है, गुलाब का फूल है तो इसके जो भी प्रत्यय होंगे, उसका रंग, रूप, आकार, सारी चीज़ें जो हैं वह उसके प्रत्यय होंगे। और इस प्रत्यय का दर्शन कौन करेगा? आप करेंगे, मैं करूंगा। केवल हम प्रत्यय को जान पाते हैं, उस वास्तविक वस्तु को नहीं जान पाते हैं। तो जॉन लॉक का यही कहना है कि जैसे ही आप प्रत्यय को जानेंगे तभी आप अपने ज्ञान को बढ़ा पाएंगे, अदरवाइज आप प्रत्यय को नहीं जानते हैं, उस वस्तु में प्रत्यय नहीं है, तो आप उस ज्ञान का धारण नहीं कर पाएंगे। हम्म, अब ज्ञान की सीमा क्या है वह हमने जान ली। अब ज्ञान की प्रामाणिकता क्या होती है उसको देखते हैं। ज्ञान की प्रामाणिकता के निर्धारण में लॉक जो है संवादिता सिद्धांत को स्वीकार करते हैं। इसके अनुसार प्रत्यय के अनुरूप वस्तु के रहने पर ज्ञान सत्य होता है, प्रत्यय के अनुरूप वस्तु के नहीं होने पर ज्ञान जो है असत्य होता है। संवादिता, आपने संवादिता अर्थात संवाद कहा कि यह वस्तु जो है टेबल के समान है, तो टेबल से यदि उसके प्रत्यय मिलते हैं तो वह सत्य होगा, अर्थात टेबल के अनुरूप यदि प्रत्यय हैं तो वह कथन सत्य है, टेबल के अनुरूप यदि प्रत्यय नहीं है तो वह कथन असत्य है। यही इसकी ज्ञान की प्रामाणिकता है। तो सारा कुछ इन्होंने क्या कहा, प्रत्यय जो है अनुभव आधारित होते हैं और एक्चुअल ज्ञान हमें नहीं होता, हमें केवल प्रत्ययों का ज्ञान होता है। प्रत्यय को हम जानते हैं, देखते हैं, उनके गुण, रंग, रूप, इनसे हमें प्रत्यय मिलते हैं और उन प्रत्यय से भी से ही हमें ज्ञान की प्राप्ति होती है। यह वास्तविक वस्तु का ज्ञान कोई भी प्राप्त नहीं कर सकता, ऐसा जॉन लॉक का कहना था। और इसी ने ही जो है आगे संशयवाद, जो ह्यूम का संशयवाद है, इसी से ही आया कि इन्होंने बताया कि इसमें कहीं ना कहीं गुंजाइश छोड़ी कि हाँ भाई आप शक कर सकते हैं, यदि आप वस्तु का वास्तविक ज्ञान प्राप्त नहीं कर सकते हैं तो उसमें एक गुंजाइश छोड़ दी इन्होंने, आप शक कर सकते हैं ज्ञान पर। तो ह्यूम ने वैसा ही किया और इस पे शक किया और उसका संशयवाद आया। आशा करता हूँ कि आपको जो है जॉन लॉक की जो थ्योरी है उसके सिद्धांत जो हैं समझ आए होंगे। धन्यवाद।